हेलो गाइस, मेरा नाम है जतिन अग्रवाल। आप जुड़ चुके हैं the Bull of Dalal Street channel के साथ और हम एक बार देखना चाह रहे हैं, गो थ्रू करना चाह रहे हैं Xelpmoc की जो क्वार्टर थ्री एफ वाई ट्वेंटी वन थी वो कैसा रहा है, उसकी प्रेजेंटेशन वगैरह क्या अपलोड करी है। कॉन कॉल के अंदर मैनेजमेंट की एक बात मुझे बहुत अच्छी लगी, एक बहुत क्लियर बात उन्होंने कही कि कंपनी को लेके जो विजन है मैनेजमेंट का, रेवेन्यू सोर्सेज का या you know business को लेके विजन है वो क्या है। तो इन्होंने बेसिकली तीन चीज़ें बड़ी क्लियर करी हैं कि हम इन्वेस्टमेंट्स पे फोकस करना चाह रहे हैं, सर्विसेज पे ऑब्वियसली फोकस करना चाह रहे हैं जो भी हम सर्विसेज वगैरह प्रोवाइड करेंगे। थर्डली, हो सकता है कि इन्वेस्टमेंट्स वगैरह को सेल ऑफ किया जाए तो उससे भी बहुत अच्छा रेवेन्यू जनरेट हो फ्यूचर में। तो जो मेरी थीसिस थी कि मैंने इसको बाई किया था कि आप स्टार्टअप्स में इन्वेस्ट करोगे, आप अलग-अलग कंपनीज में इन्वेस्ट कर रहे हो एंड उसका कहीं ना कहीं इनडायरेक्ट बेनिफिट मुझे मिले, वो मुझे बिल्कुल प्ले आउट होती हुई इस कंपनी के अंदर दिख रही है। एंड, uh, इस you know valuation पे तो मैं नहीं कहना चाहूँगा कि आप इसके अंदर और एडिशन कर सकते हैं, but I seriously do not think इसकी valuation नीचे आने वाली है कुछ खास। तो I mean we'll all have to take it with a pinch of salt and add this company at higher valuations. Again मैं आप लोग को फिर से वार्न करना चाहूँगा, मेरी जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट है सारी, जो अच्छी खासी जो मेरी मतलब बड़ी इन्वेस्टमेंट मैंने करी थी, उसकी जो एवरेज प्राइस है that is hundred rupees per share, तो काफ़ी नीचे है अभी भी वो। तो डेफिनेटली स्टॉक वहाँ से तीन गुना ऊपर खड़ा है। But let us do one thing, let us go through the results of the company and एक बार TradingView पे और देख लेंगे चार्ट को कि किस हिसाब से हमें दिख रहा है। स्क्रीनर पे मैं आपको अगर एक बार गो थ्रू करा दूं तो valuations हम देखेंगे। प्राइस टू अर्निंग मल्टीपल से इसको आप ना जज नहीं कर सकते एग्जैक्टली, सबसे बड़ी दिक्कत की बात वो है। और देखो अगर <laughs> लिटरली हाई से लो कंपेयर करो तो टेन टाइम्स हो गया stock. But the thing is कि यहाँ पे अगर मैं प्राइस टू अर्निंग्स मल्टीपल पे इसको जज करूँ ना तो मैं नहीं कर पाऊंगा, because investments की फ्यूचर वैल्यू प्रिडिक्ट करना बहुत डिफिकल्ट है। And uh, that is something uh, which comes across, I would say, as a very very subjective thing जब हम valuation कर रहे होते हैं किसी भी स्टार्टअप की, टेक कंपनीज की। एक चीज़ और मेरे को बहुत अच्छी पता चली है कंपनी के बारे में, uh, मतलब आइडिया तो था कि उस हिसाब से करते हैं, बट येस इस बार कॉन कॉल में वापस वो डिस्कशन हुआ उस पॉइंट पे, तो फिर मैंने कहा रीइंस्टेट कर दिया जाए कि जो भी स्टार्टअप्स हैं इनके, जो भी कंपनीज के अंदर ये लोग stocks उठाते हैं तो उसको ये हर सिक्स मंथ्स में वैल्यू करते हैं कि किस हिसाब से उनकी valuation चल रही है सितंबर में और मार्च में। अगर कोई बीच में you know seed funding हो जाती है, कोई वीसी घुस जाता है, कोई एंजल इन्वेस्टर कुछ भी आ जाता है, मतलब कहीं पे भी कुछ भी अगर investing हो जाती है, फंडिंग हो जाती है, कहीं पे कैपिटल रेज हो जाती है, तो उसको फिर उसी समय रिवाइज किया जाता है। अदरवाइज सिक्स मंथ्स में रिविजन करते हैं, which I think is absolutely fine. Hundred and ten team members हैं, फोर्टी थ्री क्लाइंट्स हैं, फोर सिटी में ऑपरेशंस हैं।
ये लोग बाकी की कंट्रीज में भी जाना चाह रहे हैं। In fact they are planning to set up an office in London, और उसके लिए काफ़ी ज़्यादा फोकस में है कंपनी इस समय कि यूरोप वगैरह में ऑपरेशंस एक्सपैंड करेंगे। एक चीज़ मैं आप लोगों को और कहना चाहूँगा, because I cover all the tech companies in the firm MoneyCraft, जो हमारी फर्म है MoneyCraft, basically we have divided our research and tech and IT मेरे पास है पूरा। तो बाकी कंपनीज को भी जब मैं गो थ्रू कर रहा था तो everyone is very very bullish on Europe and that is quite surprising for me. But कहीं ना कहीं दिख रहा है कि यूरोप में भले ही you know चीज़ें बड़ी स्ट्रिक्ट हैं, but Indian companies are able to manage those thing. तो आप सबको पता होंगे डेटा के जो नॉर्म्स वगैरह हैं, प्राइवेसी के जो नॉर्म्स हैं या जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है उसके सराउंडिंग, सबसे ज़्यादा स्ट्रिक्ट यूरोप है उन चीज़ों को लेके। एंड कहीं ना कहीं पे Indian companies are able to do and deliver results, और ये बहुत अच्छी बात है यूरोप में, because they are becoming very very dominant. तो गाइज एक बार नीचे चल के देख लेते हैं, हमें डेफिनेटली पता है कंपनी के बारे में काफ़ी चीज़ें। हमें ये भी समझ आता है कि AI, machine learning space, data analytics, इन सब के अंदर बहुत ज़्यादा फोकस है कंपनी का। और ये कई सारे स्टार्टअप्स के साथ बेसिकली कहते हैं कि हम अर्ली स्टेज इन्वेस्टर वगैरह तो नहीं है, बट हम उनको अपनी तरीके से पार्टनर मानते हैं कि हम उनकी प्रॉब्लम्स वगैरह सॉल्व कर रहे हैं। एंड उस चक्कर में हमने देखा है कि कई बार कंपनी पैसा नहीं लेती और स्टेक उठा लेती है, एंड उसी के <laughs> रीज़न के बेसिकली वजह से इन्वेस्टमेंट हम लोग तो इसके अंदर करने की सोच रहे हैं। तो प्रोडक्ट्स वगैरह को आप गो थ्रू कर सकते हैं। They've explained everything in detail in the investor presentation, but मैं ज़रा ना नंबर्स पे और इनके इन्वेस्टमेंट्स पे फोकस करना चाहूँगा, because that is what we are looking at इस समय। तो आप डेफिनेटली गो थ्रू करिए हर चीज़ को, बट मैं आप लोगों को जो मेरी थीसिस है ना उसके ऊपर मैं थोड़ा फोकस करना चाहूँगा यहाँ पे। Okay, so we know Fortico and we know MeHub, बहुत ज़्यादा इनके अच्छी इन्वेस्टमेंट्स रही हैं। मी हब आपका वॉइस टेक्नोलॉजी के अंदर है कंपनी, एंड मैं आप लोगों को बता दूं कि जब मैं एल टी टी एस को ट्रैक कर रहा था तो they are one of the few people, I think one of the five companies have been selected to work with Amazon Alexa. बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट्स हो रही हैं ऑडियो की साइड पे। Amazon is definitely the leader, second would be Google, third would be Apple, जो बिग थ्री हैं इनके अंदर। तो बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट्स चल रही हैं इन सब के अंदर। एंड कहीं ना कहीं मी हब जैसा एक जो स्टार्टअप है जो रीजनल लैंग्वेजेस, लोकल लैंग्वेजेस के अंदर आ रहा है, तो ये बहुत ही ज़्यादा एक एडवांटेज देता है। एक चीज़ मैं आप लोगों को और बता दूं कि जब हम लोग बात करते हैं, जैसे मैं अभी आप लोगों से बात कर रहा हूं, तो मैं कोई शुद्ध हिंदी नहीं बोल रहा हूं या आई, आई वुडंट से कि मैं प्रॉपर इंग्लिश बोल रहा हूँ, राइट। इंग्लिश हिंदी मिक्स है, और भी कोई लैंग्वेजेस आती होंगी तो थोड़ी थोड़ी सबकी मिक्स होने लग जाती हैं बीच में। तो यहाँ पे समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि when an Indian is speaking who knows let's say 2 या 3 लैंग्वेजेस, तो वो मिक्स करके बात करते हैं लैंग्वेजेस का, वो प्रॉपर उस एक लैंग्वेज में नहीं बोल रहे होते। एंड कहीं ना कहीं पे मी हब जैसे स्टार्टअप्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकते हैं इन सब चीज़ों के अंदर। फोर्टिगो डेफिनेटली मैं आप लोगों को पहले समझा चुका हूँ आई गेस।
इस ऐसा मान सकते हो उसको ऊबर है ट्रक्स के लिए। तो बेसिकली होता क्या है कि मान लो कि ट्रक ने ट्रांसपोर्ट कर दिया अपना सामान पॉइंट ए से पॉइंट बी पे, और पॉइंट बी से अब पॉइंट ए पे उसे वापस आना है और वो खाली आ रहा है, तो फोर्टिगो के ऐप पे जाएगा, वहाँ पे देखेगा कि अच्छा कुछ ना कुछ मेरे को क्या मिल रहा है कुछ ट्रांसपोर्ट करने को, ऑनलाइन बिडिंग विडिंग हो जाती है, वो अपना एक्सेप्ट करेगा, वो वहाँ से उठा लेगा अपना जो माल उसे ढोना है, और वो पॉइंट ए से पॉइंट बी पे आया था, पॉइंट बी से पॉइंट ए पे उसे ले जाएगा। तो जो ट्रिप में वो खाली आता है उसको खाली आने की ज़रूरत नहीं है, कहीं ना कहीं एफिशिएंसी आती है, एक्स्ट्रा इनकम आती है, प्रोडक्टिविटी बढ़ती है, तो वो सब मतलब बहुत अच्छी बात है। एंड बाकी स्टार्टअप्स को भी हम गो थ्रू कर सकते हैं, but these two have really really caught my eye. I think Fortico के अंदर मिस्टर नंदन नीलकेनी की भी इन्वेस्टमेंट है, if if I remember correctly. तो these two startups have really really caught my eye. और Xelpmoc बड़ा क्लियर करती चल रही है कि हम किस किस फील्ड के अंदर जाना चाह रहे हैं। एक चीज़ जो और बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वो ये है कि Xelpmoc हमेशा बहुत फोकस्ड रही है कि हम एक ही फील्ड के अंदर लेट से चार कंपनीज में इन्वेस्ट नहीं करेंगे, हमें है कि एक कंपनी के अंदर इन्वेस्ट करो एक फील्ड के अंदर। एंड कहीं मुझे लगता है कि इसका बेनिफिट इसको आगे आने वाले टाइम में मिल सकता है, बिकॉज बहुत अच्छे रिलेशंस डेवलप हो सकते हैं इस कंपनी के बाकी लोगों के साथ। तो चाहे हम स्लेट जैसा देखें जो अकाउंटिंग पे फोकस्ड है, चाहे एक फिटनेस के ऊपर फोकस जो स्टार्टअप है बोल्ड उसको देखें, चाहे हम बाकी स्टार्टअप्स को देखें, तो आप देखोगे अलग अलग इंडस्ट्री से इन्होंने उठा रखे हैं। एंड टैक्सी टॉप हो गया जैसे, तो इसके अंदर ऑब्वियसली एडवर्टाइजमेंट का है टैक्सी टॉप मीडिया जो है, तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा फोकस्ड, बहुत ज़्यादा मैं कहूँगा लिमिटेड कंपनीज के साथ ये लोग काम कर रहे हैं, which is good because that allows them to be selective. तो हम जब ट्रेडिंग वगैरह करते हैं, इन्वेस्टमेंट्स करते हैं, तो हम सबको ये कहते हैं कि सेलेक्टिव होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। टेक के ऊपर और एजुकेशन सेक्टर के ऊपर बहुत काम चल रहा है इनका। एजुकेशन सेक्टर के अंदर अभी भी you know that in process of developing, और कई क्वार्टर से मैं सुनता आ रहा हूँ कि ये चल रहा है। एक बार ये ढंग से लॉन्च हो जाए तो कंपनी ने कहा है कि हम इसको डिस्क्लोज भी करेंगे ढंग से, फिर किसके साथ काम कर रहे हैं, क्या है, कैसे कर रहे हैं। बट एजुकेशन सेक्टर में we have seen the day Byju stepped in ना, बाईजू ने बिल्कुल एजुकेशन सेक्टर को बदल दिया। अब आपको अच्छा लगे बुरा लगे, that is a different thing, right. We have all seen White Hat Junior वालों की वीडियोस वगैरह, जो हमें पता चला है कि कितनी मतलब स्टाफ को कभी-कभी लगता है कि कोचिंग नहीं हो रखी, उन्हें पता ही नहीं कि बोलना क्या है या किस तरीके से वो अपने फ्री ट्रायल्स कंडक्ट कर रहे हैं। But that is a different thing. मैं यहाँ पे डिस्कस करना चाह रहा हूँ कि कंपनी ने कैसे रेवोल्यूशनाइज किया सेक्टर को, और मैं बिल्कुल भी बिलीव नहीं करता कि सारे बच्चों को कोडिंग में डाल दो। I I am absolutely against that. I think coding is very very necessary, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बट बच्चों को बच्चों की तरह रहने दो, हर चीज़ ज़रूरी है, हर चीज़ लेकिन एक लिमिट में ज़रूरी होती है। अगर आप पहले दिन से उनके सामने कंप्यूटर पटक दोगे, पता चलेगा भैया क्रिकेट खेलने वाला कोई नहीं बचेगा। तो anyway, coming back to education sector, education sector के अंदर हमने देखा रेवोल्यूशन बहुत ज़्यादा हुआ है, valuations are going through the roof, and why not. India जैसी और चाइना जैसी इन कंट्रीज के अंदर हम देखते हैं कि कितना ज़्यादा पेरेंट्स को और फैमिलीज को रहता है कि नहीं बच्चा आगे पढ़े, नंबर्स लाए, ये करे वो करे। तो डेवलप्ड कंट्रीज़ में इतना नहीं है मैं कहूँगा पढ़ाई को लेके जितना डेवलपिंग नेशंस के अंदर है, एंड दैट इज़ फाइन। मतलब गरीबी से निकलने का सबसे आसान तरीका होता है कि आप ढंग से पढ़ लो और आप एक अच्छी नौकरी कर लो। तो उसके अंदर भी अगेन कोई कंप्लेन नहीं है, but people need to realise कि कहाँ पे उनके लिए क्या चीज़ ठीक है। चलो एजुकेशन सेक्टर के अंदर, लेकिन जो मेन चीज़ मैं आप लोगों से कहना चाह रहा हूँ वो ये है कि valuations पे ध्यान रखो थोड़ा। अगर ये किसी कंपनी में ढंग से इन्वेस्ट कर पाते हैं या कुछ ऐसा प्रोडक्ट या कुछ ऐसी एप्लीकेशन डेवलप कर लेते हैं जो बाकी लोग यूज़ कर सकें, तो इसकी valuation को भी एक रिवीजन मिल सकता है, पर्टिकुलरली इस बैच को जो ये इन्वेस्टमेंट्स करेंगे ना इस पर्टिकुलर कंपनी में, इस पर्टिकुलर फील्ड में उसको। तो एक बार हम गाइस गो थ्रू कर लेते हैं इन्वेस्टमेंट्स जो इन्होंने करी है ना। हम देख सकते हैं कि जो ऊपर की दो हैं काफ़ी बड़ी हैं, स्नैप हंट भी हम देख सकते हैं कि बड़ी हो गई, एंड यस उसमें फिर valuation में कहीं ना कहीं करेक्शन आ गया। तो ये सारी चीज़ें तो देखो चलती रहेंगी, इन चीज़ों में आप लोगों को ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए, लॉन्गर टर्म के हिसाब से चलेंगी। बट येस मेरी नज़र है ऊपर के दो स्टार्टअप्स के ऊपर, एंड हम देख सकते हैं कि जो आपका मीहअप है उसके अंदर तो बहुत ज़्यादा जंप भी आया valuations में, which is very very surprising. Even Kids Stop Press Media, uh, you know, Private Limited has seen a good jump in valuations. Cost of investment के आसपास आ गया, बीच में गिर गई थी इन्वेस्टमेंट्स की वैल्यू काफ़ी ज़्यादा। एंड वूवली को अगर हम देखें तो that's also doing pretty well. कहीं ना कहीं मैं कहूँगा कि जैसे हमारे stocks के पोर्टफोलियोज होते हैं ना, इसके पास भी एक पोर्टफोलियो ऑफ कंपनीज होने वाला है। एक कंपनी चलने की देर है और आपको लगेगा कि आपने इन्फो एज के बजाय Xelpmoc खरीद ली तो कोई बुराई नहीं हुई है। कंपनी जो लोग चला रहे हैं क्या उन पे मैं बेट कर रहा हूँ, तो डेफिनेटली उन पे मैं बेट कर रहा हूँ। और मैं पहले भी ये चीज़ बता चुका हूँ आप लोगों को कि मेरी पूरी बेट है कंपनी के प्रमोटर पे और उनकी इन्वेस्टमेंट्स पे और उनकी थीसिस पे, और जिस दिन प्रमोटर चेंज होते हैं I will have to rethink my investment. But the thing is कि अब तक मुझे इसके अंदर कोई भी दिक्कत नहीं लगी। In fact their projects, their startups are doing very very well. और बहुत सारे स्टार्टअप्स में आप देखना कि valuations आपको बढ़ के दिखने लगेंगी और कई सारों में राइट डाउन भी आएगा। मैं आपको कह दूं पहले ही, बहुत सारे स्टार्टअप्स होंगे जिनकी valuations ही नहीं बचेंगी, and that is absolutely normal. उसके अंदर कोई भी दिक्कत की बात नहीं है। बट ये आपको रिस्क हमेशा मान के चलना है किसी भी ऐसी कंपनी में। अब जैसे मैडवर्क वेंचर्स को ले लेते हैं, राइट, इसके अंदर आप देख रहे हो कि वैल्यू लगातार गिर रही है, तो ऐसा आपको देखने को मिलेगा। इसमें कोई लेकिन ऐसी खराब की बात नहीं है। मैं कहीं आप सोचो कि अरे सारे ही स्टार्टअप्स डाउन जा रहे हैं, तो ऐसा नहीं होगा। इक्का दुक्का भी चल गया ना अगर, तो सारा काम चल जाना है इन लोगों का। तो ऑफकोर्स अब गाइज यहाँ पे इन्होंने और स्टार्टअप्स की थोड़ी समरी सी दे रखी है, you can go through this if you want to. Financials के अंदर हम देख लेते हैं, generated positive adjusted operating EBITDA of 40.6 million rupees. तो ठीक है, धीरे धीरे कंपनी प्रॉफिटेबल भी हो गई है। रेवेन्यूज आप देखेंगे तो बहुत छोटा है क्योंकि 40 मिलियन डॉलर्स नहीं है, 40 मिलियन रुपीज है, right. It's a very tiny company, it's a penny stock मैं कहूँगा, माइक्रो कैप है।
But this is one of those companies जिसके अंदर आप कॉन्फिडेंटली थोड़ा इन्वेस्ट करने की सोच सकते हैं because you know what is happening. तो इसके अंदर हम देख रहे हैं रेवेन्यू वगैरह सब बढ़ता हुआ आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। अगेन मेरी इन्वेस्टमेंट थीसिस इस साइड पे है ही नहीं, मेरे को है आप इन्वेस्ट किन कंपनीज में कर रहे हो। तो मैं आप लोगों के साथ फाइनेंशियल्स गो थ्रू कर रहा हूँ, I have seen nothing wrong in financials. In fact देखेंगे कि ग्रोथ वगैरह भी बहुत अच्छी आ रही है कहीं ना कहीं, आ, तो उसमें ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर ये लेट से कि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स से यू नो लॉसेज में चली जाती है, that is also not a worrying factor for me. मैं अपने लिए आपको बता रहा हूँ, ये लॉस डिक्लेयर शुरू कर दे अगर यहाँ पे करना, बट इसका एक स्टार्टअप की वैल्यू बढ़नी शुरू हो जाए, I really do not care. मेरी इन्वेस्टमेंट थीसिस अगेन मैं आप लोगों से रिपीट कर रहा हूँ, it's based on your valuations of your startup. तो मैं तो इसको कंटिन्यू कर रहा हूँ होल्ड करना। At these valuations I really can not ask anyone to add this company in their portfolio. ये मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूँ और मैं अभी भी यही चीज़ कहूँगा। साढ़े तीन सौ पे भी यही चीज़ कही थी, तीन सौ पे भी यही चीज़ कह रहा हूँ मैं कि मैं इन valuations पे आपको नहीं कह सकता खरीदने को। But the thing is I really do not know how you are going to value this company. Investments की वैल्यू दो तीन महीने में हो सकता है अभी कोई सीड फंडिंग हो जाए किसी की और एकदम चेंज हो जाए। तो you will have to track कि कंपनी जो इनके स्टार्टअप्स हैं वो क्या कर रहे हैं। इस कंपनी में यू नो एक वैल्यू जो आपको निकालनी है, एक होराइजन आपको जो इन्वेस्टमेंट का बनाना है उसी बेसिस पे बनाना पड़ेगा। एंड मैं आप लोगों से ये कहना चाहूँगा, नंबर वाइज आप देखोगे तो आपको लगेगा कंपनी बहुत छोटी है, रेवेन्यू है, कोई जितने रेवेन्यू थोड़ी आ रहे हैं यहाँ पे, तो आई एग्री टू दैट इनकी। लेकिन सारी जो ग्रोथ आनी है, सारी जो valuation मार्केट दे रही है वो इस बेसिस पे दे रही है। It's a very very comprehensive list of investments and this list I would suggest is going to grow. उसमें मुझे कोई भी दिक्कत नहीं लग रही है। In fact I think within two से three years we'll get to know which startups are working and which are not working, which is very very important for us, क्योंकि अभी हमें पता ही नहीं है कि कौन सा चलेगा कौन सा नहीं चलेगा। मेरा खुद फोकस जो आपके पहले की दो कंपनीज है ना उनके ऊपर ही है सबसे ज़्यादा। तो देखेंगे किस हिसाब से कंपनी करती है, कैसा करती है, किस हिसाब से और इन्वेस्टमेंट्स वगैरह कर पाते हैं लोग, नहीं कर पाते, जो भी होता है, तो उन चीज़ों को हम गो थ्रू करेंगे। एंड uh, मेरे को अभी क्वार्टर थ्री के अंदर ऐसा कुछ नहीं लगा है जिसके अंदर मैं आप लोगों से कहूँ कि घबराने की बात है या कुछ है। यस, ग्रोथ देखो रेवेन्यू वगैरह में आती दिखेगी आपको, प्रॉफिट्स में कितनी आती नहीं आती that is a different matter. Company क्योंकि अपना काफ़ी ज़्यादा यू नो पकड़ बनाना चाह रही है, और एक बार लंदन का ऑफिस रिज्यूम होने देते हैं, उसके बाद कॉल लेंगे कि किस हिसाब से कंपनी में और अच्छा काम वाम हो रहा है नहीं हो रहा। अगेन गाइस एक चीज़ मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा TradingView पे चलने से पहले, this is not at all an investment advice, even though I run a SEBI registered investment advisory firm, but ये इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है क्योंकि आप हमारे क्लाइंट्स नहीं है, मैं ना आपकी रिस्क प्रोफाइलिंग करी है, ना पोर्टफोलियोज बना रहा हूँ, ना कुछ।
But since I been covering Xelpmoc for so long, so I feel a lot connected with this company. और मुझे लगता है कि यार मेरा तो फ़र्ज़ बनता है आप लोगों को अपडेट्स देते रहना और अपनी थीसिस कम से कम शेयर करते रहना, तो इतना तो मैं कर ही सकता हूँ इसके अंदर। Let us go to TradingView and see कि स्टॉक कैसा कर रहा है। वहाँ पे एक बार कॉल ले लेंगे, कम से कम अब सर्किट्स में डील नहीं हो रहा रोज, वरना तो भैया चार्ट ही नहीं कंस्ट्रक्ट हो रहा था। तो गाइज हम लोग आ चुके हैं TradingView के ऊपर। अगर आप मुझे TradingView पर फॉलो करना चाहते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में जाओ, मेरी जो TradingView की प्रोफाइल है उसका लिंक तक मैंने डाला हुआ है, तो आप वहाँ पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। अगर आप देखना चाहते हैं वहाँ पे भी जो चार्ट्स वगैरह मैं पब्लिश करता हूँ अलग से। तो इसके अंदर देखो गाइज सेवेंटी, सेवेंटी फाइव रुपीज़ के अराउंड एक रेजिस्टेंस थी बहुत अच्छी, जो ये काटता हुआ ले गया, और उसके बाद हमने एक बहुत अच्छा इसके अंदर रनअप देखा है। उसके बाद मुझे कहीं ना कहीं ये जोन्स बनते हुए दिख रहे हैं, स्पेशली ये जो नीचे सपोर्ट की लाइन है, I think this should be the bottom for this stock. हो सकता है नीचे आ जाए, बिल्कुल हो सकता है नीचे आ जाए, बहुत छोटी कंपनी है, चार्ट्स इतने ढंग से वर्क नहीं करते हैं इनके अंदर, and there are high chances कि टू थर्टी, टू फोर्टी के लेवल्स पे आ जाए, बिल्कुल आ सकता है। बट ये लाइन मुझे बहुत अच्छी लग रही है। इफ कल एक ग्रीन कैंडल बन जाती है यहाँ पे, बहुत बड़ा पॉजिटिव साइन हो जाएगा। In fact I am uploading this video on the twenty third, तो हो सकता है आप देख सकें कि ये ग्रीन कैंडल बन रही है नहीं बन रही। तो इनफैक्ट इससे बढ़िया चीज़ ही क्या होगी कि एक दिन पहले मैं रिकॉर्ड करके आपको कह रहा हूँ कि मेरे हिसाब से शायद इसके नीचे ना जाए ये स्टॉक। तो मेरे को तो लाइन यहाँ पे अपनी दिख रही है, बट अगेन बहुत छोटी कंपनी है तो ज़रूरी नहीं है कि लाइंस फॉलो करे, बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है लाइंस फॉलो करे। और ये जो नीचे की सपोर्ट लाइन है काफ़ी क्रूशियल लग रही है मुझे। अगर मैं इस लाइन को डिलीट भी कर दूँ, इसकी मुझे ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है। This is one line which is holding very very well. तो अगर यहाँ पे कल ग्रीन कैंडल आप लोगों को दिख जाती है ट्वेंटी थर्ड को, देन आई, आई मीन एक लाइक तो बनता है वीडियो पे, अदरवाइज नीचे का जोन मैंने आप लोगों को बताई दिया, इसके अंदर ऐसी कोई बात नहीं है। अगेन Xelpmoc, आप में से काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं कि you know कब तक होल्ड करनी है, क्या करना है। गाइस देखो, मेरा इन्वेस्टमेंट का मैं आपको बता चुका हूँ thesis. I have no problem in holding this company for I would say fifty years if I have to, अगर वो थीसिस प्ले आउट होती रहेगी। बट वो थीसिस प्ले आउट नहीं होगी तो आई विल एग्जिट। अब आप लोग क्यों लेना चाह रहे हैं कि आप छः महीने होल्ड कर सकते हैं, आपके पास कैश पोजीशन किस हिसाब से, आप किस हिसाब से अपना पोर्टफोलियो चलाते हैं, that is absolutely up to you. तो आप लोग अपनी थीसिस देखें। There are only two reasons to sell a stock in my opinion. One is आपकी थीसिस वर्क ना करे, एंड सेकंड इज चार्ट आपको बोल दे कि भैया कट लो यहाँ से। चार्ट हमें कुछ नहीं कहना है यहाँ पे, थीसिस वर्क कर रही है, तो I have no reason to exit this one. And आप लोग अपना कॉल खुद से ले सकते हैं। क्वार्टर थ्री के नंबर से मेरे को कोई भी दिक्कत नहीं लग रही है। इनफैक्ट TradingView पे भी हमने इसको देख लिया, कोई भी दिक्कत नहीं लग रही है। चार्ट हमसे ऐसे नहीं कह रहे कि भैया कल कंपनी खत्म हो रही है और इससे निकल जाओ। अगर आप लोगों को ऐसा कोई चार्ट देखना है जो आपसे कहे कि भैया निकल जाओ इससे, तो डी एच एफ एल या येस बैंक का चार्ट लगा के देख लेना, तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि चार्ट ने आप लोगों से कब कहा था कि इसमें से हमेशा के लिए निकल जाओ।
Xelpmoc, no issues, I think this should continue to grow. मेरे पूरा फोकस जो है वो मीहब और फोर्टिगो के ऊपर है और बाकी स्टार्टअप्स को भी हम डीपली स्टडी करेंगे, एनालाइज करेंगे बाद में, किसी और वीडियो के लिए टॉपिक रख लेंगे अगर आप चाहते हो तो, कि इनके इंडिविजुअल स्टार्टअप्स को हम देखें और समझें कि वो किस तरीके से क्या कर रहे हैं। अगर आप वो चाहते हो तो बिल्कुल किया जाएगा। And I hope this video helps you, guides you, gives you insights again to my investment thesis, ताकि आप लोग समझ सकें कि मैंने क्यों इस कंपनी के अंदर पैसा डाला था। एंड मे बी अगर आपकी और मेरी इन्वेस्टमेंट थीसिस मैच होती है तो बिल्कुल आप इसके अंदर सोच सकते हैं बाइंग करने की। I mean I have really no way of valuing this company. बहुत लोग मुझसे जैसे रूट मोबाइल का भी कह रहे थे, तो सिल्वर मेंबर्स के लिए मैंने उनको तरीका बताया था कि कैसे वैल्यू हो रही है बाकी की कंपनीज। अगर आप लोग का सिल्वर मेंबरशिप आपने देखा है तो you would have realised how difficult it gets to value such companies. तो Xelpmoc को लो इन्वेस्टमेंट्स के हिसाब से देखो, रेवेन्यू के हिसाब से देखो, कंफर्टेबल हो होल्ड करो, कंफर्टेबल नहीं हो, बहुत सारी कंपनीज है मार्केट में पैसा बनाने के लिए, ज़बरदस्ती इन्वेस्ट नहीं करना हमें उन कंपनीज में जिनको हम समझ नहीं सकते। तो guys, thank you so much for watching this one. I will see you in the next one. Bye.